हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का PareekshaBaaz के एक नए वीडियो में। तो गाइस, इस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जैसा कि आप लोग बैकग्राउंड में देख रहे हो, जो टॉपिक है हमारा वो है Israel Lebanon ceasefire agreement. अब ये ceasefire agreement जो है वो किस चीज़ को लेकर के हुआ है, आप में से कुछ लोग जानते होंगे कि 2023 में, ठीक है, 2023 के अक्टूबर महीने में hamas, जो कि आप कहोगे कि फिलिस्तीन का, पैलेस्टाइन का एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उसने क्या किया, उसने israel पर अटैक किया था, उसने रॉकेट्स लॉन्च किए और उसके विरोध में israel ने हमला कर दिया और अक्टूबर 2023 से ये चीज़ लगातार चलती चली आ रही है। अब ये विवाद शुरू हुआ था israel और फिलिस्तीन के बीच में, लेकिन फिर इसमें हमने देखा कि इसमें lebanon भी इन्वॉल्व हो जाता है और lebanon के साथ-साथ हमने देखा कि इसमें iran का भी इन्वॉल्वमेंट हो जाता है। तो अब क्या हुआ है, अब israel और lebanon के बीच में, और lebanon में अगर हम देखें तो hezbollah जो कि एक और मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उसके बीच में एक ceasefire समझौता हुआ है। तो उस ceasefire समझौते को लेकर के हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर बात करेंगे। देखिए, सबसे पहली चीज ये है कि जो ceasefire है वो आ, कब से स्टार्ट होगा, वेडनेसडे से स्टार्ट होगा, ठीक है। और इससे तेरह महीने से चला आ रहा जो एक युद्ध है, जो पूरी तरीके से एक विवाद से शुरू हुआ था और धीरे-धीरे वो एक फुल फ्लेज्ड वॉर में, एक फुल स्केल वॉर में कन्वर्ट हो गया था, इसको क्या किया जाएगा, हॉल्ट किया जाएगा। इसमें अगर आप रोल देखोगे कि इस ceasefire समझौते को सक्सेसफुल बनाने में या इसको लागू करने में किन देशों का योगदान है, तो इसमें यूएस और फ्रांस की बहुत बड़ी भूमिका है, ठीक है। और यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन ने कहा कि हम कोशिश करेंगे कि ये जो डील है वो क्या हो जाए, परमानेंट ceasefire हो जाए, मतलब दोबारा से इन दोनों के बीच में जो विवाद है, जो युद्ध चल रहा है, वो युद्ध ना हो। और साथ ही साथ जो फ्रेंच काउंटर पार्ट हैं, यानी कि फ्रेंच प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रों, ठीक है, उन्होंने भी कहा कि भाई कंडीशंस इस तरीके की बनाई जाएँगी जिससे कि दोनों देशों के बीच में या दोनों पक्षों के बीच में विवाद ना हो। जो बाइडन ने एक ट्वीट करके बताया that today I have good news to report from the Middle East. I have spoken to Prime Minister of Lebanon and Israel and I am pleased to announce that they have accepted the US proposed to end the devastating conflict between Israel and Hezbollah. ये उन्होंने ट्वीट किया, ठीक है। अब ceasefire के टर्म्स क्या हैं, देखिए ceasefire समझौता जो हुआ है उसमें आखिर क्या चीजें बोली गई हैं, आप यहाँ पर मैप देख रहे होगे। इस मैप में ये जो है ये बॉर्डर है किसके बीच का, इसके दक्षिण में आप देखेंगे तो israel है और उत्तर में आप देखोगे तो lebanon है। तो बोला ये गया है कि सबसे पहली चीज क्या आएगी कि जो बॉर्डर है उस बॉर्डर के 60 किलोमीटर सॉरी 60 डेज का हॉल्ट दिया गया है, ठीक है। यानी कि 60 दिन के लिए जो हॉस्टिलिटीज हैं, जो युद्ध चल रहा है, उन्हें क्या कर दिया जाएगा, रोक दिया जाएगा। और साथ ही साथ कहा गया है कि israel Lebanon का जो बॉर्डर है उसके 40 किलोमीटर के अंदर के इलाके को पूरी तरीके से आ, मतलब वहां पर विड्रॉ करना होगा। अब ये विड्रॉल किस किस के लिए है, मतलब अगर आप इस बॉर्डर को देखोगे तो 40 किलोमीटर का जो इलाका है उसको विड्रॉ करने की बात की गई है। विड्रॉल किसका है, पहली चीज तो इसमें आप देखेंगे तो hezbollah के बारे में बोला गया है कि भाई hezbollah के जो फाइटर्स हैं उन्हें वहां से क्या करना होगा, हटाना होगा, ठीक है। वहां पर जो भी उनकी वेपनरी है, जो एमिनिशंस है, मतलब जो भी हथियार हैं, जो भी उनके अड्डे हैं, उनको क्या करना होगा, वहां से समाप्त करना होगा। और साथ ही साथ लेबनीज आर्मी को, यानी कि Lebanon की जो आर्मी है उसको ये इंश्योर करना होगा कि वो दोबारा से वहां पर इस तरीके की एक्टिविटीज जो हैं, इस तरीके की क्रियाएं जो हैं वो ना कर पाएं, ठीक है। अब ceasefire डील में एक चीज और आ रही है कि Lebanon को बॉर्डर के पास में, यानी कि जो Lebanon का दक्षिणी हिस्सा है वहां पर पांच हजार, ठीक है, पांच हजार ट्रूप्स जो हैं वो अपने वहां पर तैनात करने होंगे, जिससे कि दोबारा से hezbollah के जो मिलिटेंट्स हैं वो उस इलाके में अपनी एक्टिविटीज ना कर पाएं। साथ ही साथ ये भी बोला गया है कि यूएन का जो पीस कीपिंग ट्रूप्स हैं, आप सब लोग जानते हो कि UN peace keeping troops maintain करता है, तो बोला गया है कि पीस कीपिंग ट्रूप्स वहां पर रहेंगे, लेबनीज आर्मी के जो जवान हैं वो वहां पर रहेंगे, और साथ ही साथ एक मल्टीनेशनल कमेटी सेटअप की जाएगी जो इस चीज को वॉच करेगी, ध्यान देगी कि फिर से दोबारा से hezbollah जो है वो इस बॉर्डर एरिया में किसी तरीके की एक्टिविटीज ना कर पाए, ठीक है। अब यहां पर एक चीज और आ जाती है जिसे हम कहते हैं United Nation Security Council resolution 1701। देखिए पिछली बार israel और hezbollah में जो युद्ध हुआ था वो कब हुआ था, 2006 में हुआ था, ठीक है। उस युद्ध को समाप्त करने के लिए जो यूएन security council resolution लाया गया था वो था आपका 1701, ठीक है। अब इसी 1701 रेजोल्यूशन को आधार बनाया गया है जो वर्तमान में ceasefire agreement जो है वो हुआ है, ठीक है। अब 1701 जो रेजोल्यूशन है आपका, उसमें क्या किया गया था, उसमें बोला गया था कि जो भी लिटानी के दक्षिण में एरिया है, अब ये लिटानी क्या है, लिटानी मैं आपको दिखा दूं। देखिए लिटानी को अगर आप देखोगे तो लिटानी यहाँ की एक नदी है, ये इस तरीके से प्रवाहित होती है, ये रिवर है। तो बोला ये गया कि इस नदी के दक्षिण में जितने भी एरियाज हैं उनके बारे में बोला गया कि उनको क्या करा जाएगा, free from any armed fighters, मतलब किसी भी तरीके के लड़ाकू जो लोग हैं वो वहाँ पर नहीं रहेंगे, चाहे वो hezbollah की बात हो, ठीक है। तो hezbollah के बारे में ये चीज़ बोली गई कि भाई वहाँ पर आप जो इनके फाइटर्स हैं उनको क्या कर लोगे, हटा लोगे, ठीक है। और इसके साथ साथ बोला गया guarded with weapons only of Lebanon state army, यानी कि जो lebanon की आर्मी है वो वहाँ पर क्या कर सकती है, गार्ड कर सकती है, और जो यूएन पीस कीपिंग फोर्सेज हैं वो इससे गार्ड कर सकते हैं, ठीक है। अब israel और hezbollah दोनों ने कहा कि ये रेजोल्यूशन जो है वो क्या किया गया, वायलेट किया गया, ठीक है। hezbollah ने वहाँ पर अपने इंफ्रास्ट्रक्चर्स बना लिए, मतलब अपने अड्डे वगैरह वहाँ पर स्थापित कर लिए, ठीक है। और बेरूत का क्लेम ये है कि israel ने भी अपनी मिलिट्री फाइटर्स जो हैं वो वहाँ पर तैनात करना शुरू कर दिए थे। तो मतलब इस रेजोल्यूशन का क्या हुआ, वायलेशन हुआ, ठीक है। तो लितानी नदी को याद रखिएगा। अब देखिए ये लितानी नदी है और जो अभी युद्ध हुआ है, ठीक है, अभी जो भी आप देख रहे हो, चाहे israel की तरफ से हमले किए गए हों या फिर hezbollah की तरफ से हमले किए गए हों, वो इसी पूरे इलाके में पूरा युद्ध जो है वो चला है। और यही वो दक्षिणी हिस्सा था जिसे 1701 रेजोल्यूशन में कहा गया था कि भाई देखो सिर्फ lebanon की आर्मी यहाँ पर रह सकती है, यूएन पीस कीपिंग मिशन के जो लोग हैं, जो ट्रूप्स हैं वो यहाँ पर रह सकते हैं, लेकिन hezbollah के लड़ाकू जो हैं वो यहाँ पर नहीं रहने चाहिए। तो israel ने कहा कि भाई उन्होंने यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना शुरू कर दिया, ठीक है। और बेरूत का कहना था कि भाई यहाँ पर आपने क्या किया, israel ने क्या किया, उन्होंने भी अपने मिलिट्री जो है वो तैनात करना शुरू कर दिया, ठीक है। अब इसके बारे में israel और hezbollah दोनों ने क्या कहा है वो भी समझना बहुत जरूरी है। पहली चीज, israel ने ceasefire agreement को एक्सेप्ट कर लिया। उन्होंने कहा ठीक है भाई हम एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन वहाँ के जो बेंजामिन netanyahu जो है, जो पीएम है वहाँ के, उन्होंने कहा कि हम अप्रिशिएट करते हैं कि यूएस ने इस प्रक्रिया में अपनी भागीदारी की है, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने कहा कि हमारे पास पूरा अधिकार है कि अगर हमारी सुरक्षा को कोई भी खतरा होता है तो हम क्या कर सकते हैं, रिएक्ट कर सकते हैं, ठीक है। netanyahu ने कहा कि अगर hezbollah इस अग्रीमेंट को वायलेट करता है तो हम एक बार फिर से क्या कर देंगे, अटैक कर देंगे, हमला कर देंगे, ठीक है। <clears throat> ये प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन netanyahu का जो ट्वीट था, उन्होंने ट्वीट किया कि हमने जो बाइडन से बात की, ठीक है, उनको thanks किया कि हाँ उन्होंने ये ceasefire agreement जो है वो कराया है, ठीक है। और <clears throat> हम पूरी कोशिश करेंगे कि israel जो है वो इसकी गरिमा को जो है वो बनाए रखे, ठीक है। अब दूसरा आता है कि lebanon के जो केयर टेकर पीएम हैं, ठीक है, क्या नाम है उनका, नजीब मिकाती नाम है, ठीक है। ये आप फोटो देख रहे हो कि नजीब मिकाती हैं। उन्होंने भी कहा कि हम ceasefire का welcome करते हैं, ठीक है, और हम मानते हैं कि ये एक पहल है, ये एक ऐसा कदम है जिससे इस पूरे इलाके में स्टेबिलिटी आएगी। hezbollah की तरफ से क्या कहा गया, वहां के जो deputy chair of political council हैं, ठीक है, उनका नाम है महमूद कमाती, ठीक है, महमूद कमाती का फोटो आप देख सकते हो। तो महमूद कमाती ने भी कहा कि हम भी इस अग्रेशन को क्या करना चाहते हैं, समाप्त करना चाहते हैं, मतलब ये युद्ध जो है वो समाप्त हो जाए। लेकिन उन्होंने कहा कि हम सॉवरेनिटी के एक्सपेंस पर नहीं कर सकते, मतलब हमारे देश की संप्रभुता पर किसी भी तरीके का कोई खतरा नहीं होना चाहिए। अगर किसी तरीके का संप्रभुता का खतरा हुआ, हमारे देश की संप्रभुता में किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप होता है, सॉवरेनिटी को वायलेट किया जाता है, तो हम इस चीज को नहीं मानेंगे। अब लास्ट में मैं आप लोगों को बता देता हूं कि भाई hezbollah है क्या। देखिए hezbollah की अगर आप बात करोगे तो इसे आप कहोगे कि लेबनीज पॉलिटिकल पार्टी और साथ ही साथ ये मिलिटेंट ग्रुप है। कब ये शुरू होता है, तो जो lebanon की सिविल वॉर थी उसमें एक मिलिटिया के फॉर्म में ये स्टार्ट होता है, ठीक है। फिर जो israel का इन्वेजन है, इन्वेजन कब होता है, 1982 में होता है, 1982 में होता है, तब से ये एक्टिव है, ठीक है। अब ध्यान रखेंगे कि 2000s में अगर देखोगे तो वहां का एक मेन पॉलिटिकल फोर्स था, ठीक है। और पॉलिटिकल सिस्टम अगर lebanon का देखा जाए तो काफी ज्यादा मतलब धर्म के आधार पर विभाजित है, ठीक है। iran आप देखिए, iran जो है वो इसे सपोर्ट करता है क्योंकि iran ने क्या बना रखा है, एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस बना रखा है। ये एक तरीके का एक ग्रुप है, एक समूह है, जो समूह उसका ऑब्जेक्टिव ये है कि middle east जो है, मध्य पूर्व जो है, उसमें israel का प्रभाव, यूएस का प्रभाव और सऊदी अरेबिया का प्रभाव जो है वो ज्यादा ना हो, ठीक है। अब ध्यान ये रखना है कि hezbollah को पिछले काफी टाइम से काफी ज्यादा नुकसान हुआ है, ठीक है। इस युद्ध में अगर आप देखोगे तो उसके काफी सारे ठिकाने तहस नहस किए गए, उसकी काफी ज्यादा लीडरशिप जो है वो उसको नुकसान पहुंचा है। तो इन्हीं सब चीजों के परिप्रेक्ष्य में ये जो टॉपिक है आपका कि israel lebanon के बीच में जो ceasefire agreement हुआ है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस वीडियो में मैंने कोशिश की कि फटाफट बहुत क्रिस्प और शॉर्ट मैनर में हम इन सब चीज़ों को क्या करें, कवर कर दें। लास्ट में आप लोगों को बता दूं, आप PareekshaBaaz को Instagram पर फॉलो कर लीजिए, हमारा Instagram का क्यूआर है। आपको अगर इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाइए, Telegram चैनल का क्यूआर है, यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे LIKE SHARE जरूर करिएगा। कमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबैक भी दे सकते हो। और जितने लोगों ने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, do SUBSCRIBE it. Thank you so much for watching this.